हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज हम हमारे फिफ्थ पेपर जो इंडिया की मॉड मिडेवल और एंशिएंट हिस्ट्री और इसमें जो कल्चर का जो पार्ट है उसमें जो 120 प्रश्न और 30 प्रश्न हमने जो Current Affairs के, जिसमें 10 राजस्थान के और 10 इंडिया और 10 वर्ल्ड के जीएस के थे, तो उस पर चर्चा करेंगे। तो Current Affairs में तो कोई ज़्यादा एक्सप्लेनेशन की आवश्यकता है नहीं। जो ये पोर्शन है हिस्ट्री और कल्चर वाला पोर्शन मिडिएवल और एंशिएंट इंडिया का, उस पर हम जो है शॉर्ट में समझ लेते हैं। पहला प्रश्न आपका ताम्रपाषाणिक संस्कृति के ऊपर है। अब देखिए, ताम्रपाषाणिक संस्कृति एक ऐसी संस्कृति थी जब मनुष्य ने तांबे की खोज कर ली थी, लेकिन उसकी प्रगति वैसी नहीं थी जैसी सिंधु घाटी सभ्यता की थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता जहाँ नगरों में निवास करती थी और बहुत ही उन्नत सभ्यता मानी गई है, उसके बिल्कुल उलट जो है ताम्रपाषाणिक जो है वो उतनी उन्नत नहीं है। तांबे का बहुत ज़्यादा प्रयोग हो रहा है, पत्थर का बहुत ज़्यादा प्रयोग हो रहा है, तो उनकी जीवन शैली के ऊपर है। तो अगर आप इसमें थोड़ा बहुत भी आइडिया लगाओगे, कितने भी पिछड़ापन होगा तो मिट्टी के घर होंगे, ये सही उत्तर है। सोने के आभूषणों की यहाँ पर अभाव मिलता है, क्योंकि यहाँ पे तांबा ही ज़्यादा मिलता है, तो सोना चांदी नहीं मिलते हैं, ऑलमोस्ट न के बराबर कोई रेयर मिलता है। और खेती करते थे, कपास की खेती के ये जानकार थे, तो इसका उत्तर हो जाएगा उपरोक्त सभी। दूसरा प्रश्न जो है वो जहांगीर के दरबार के बारे में। जहांगीर जो है वो मुगल काल में, जहांगीर का काल जो है पेंटिंग का गोल्डन पीरियड कहलाता है। उसके दरबार में एक से एक चित्रकार थे, जिसमें खास करके अबुल हसन जिसको उसने नादिरुल जमा और मंसूर जिसको नादिरुल असर की उपाधि दी, खुद बहुत अच्छा पेंटर था। उसके समय में पोर्ट्रेट पेंटिंग स्टार्ट हो गई थी, पेंटिंग मैन्युस्क्रिप्ट से निकलकर छवि चित्रण का होना प्रारंभ हो गया था, तो पीक माना जाता है उसको। वो खुद बोलता है अपनी आत्मकथा तुजुक जहांगीरी में कि मैं अगर कोई एक पेंटिंग अलग अलग कलाकारों ने बनाई तो मैं बता सकता हूँ कि कौन से कलाकार ने कौन सा पार्ट बनाया। तो बहरहाल इसका उत्तर जो है वो मीर सैयद अली के अलावा तीनों है। मीर सैयद अली और अब्दुल सम्मद और एक दोस्त मोहम्मद भी था। वैसे तो तीन लोग आए थे, लेकिन दो लोग जो है फारस से इंडिया आए थे हुमायूं के साथ। मीर सैयद अली को अकबर ने अपने तस्वीर खाना का हेड बनाया था, तो इसमें नहीं होगा शामिल। फिर मध्य काल के दौरान उपयोग की जाने वाली हुंडी। अब देखो, आज जो बैंकिंग सिस्टम जिसे कहा जाता है, इसका एक पूर्व रूप हुंडियों में मिलता है। हुंडी में क्या होता था कि पहले टाइम में कोई भी व्यक्ति जब व्यापार करने जाता था तो उसको फाइनेंस की आवश्यकता होती थी। फाइनेंस के लिए उस समय टोकन मनी नहीं होती थी, सांकेतिक मुद्रा नहीं थी। उस समय एक ही तरीका था कि आप जो है सोना चांदी लेके जाओगे, वही जो है वित्त का काम करेगा। तो सोना चांदी ले जाना बहुत जोखिम का काम होता था। वैसे में क्या होता था, मान लो किसी व्यक्ति को राजस्थान से बंगाल जाना है व्यापार करने के लिए, तो वो क्या करता था, मध्यकाल में सोना मान लो एक हुंडी व्यापारी के वहां रख देता था, बदले में उसको कागज पे या कपड़े पे हुंडी लिख के देता था, इस व्यक्ति को इतना पैसा मिल जाना चाहिए। सिर्फ वो हुंडी कैरी करके ले जाएगा, वहां जाके बंगाल में, उसको हुंडी डीलर जो उसका काउंटर पार्ट है वो पैसे दे देगा, वापस वो धन कमा के आएगा तो सेम उसी प्रक्रिया को फॉलो करेगा। तो हुंडी मीन्स ऑफ एक्सचेंज है, लेटर ऑफ क्रेडिट है, बैंकिंग का पूर्व रूप है, चेक का पूर्व रूप है, आज की जो करेंसी चल रही है उसका पूर्व रूप है। सुरजन राय भंडारी नाम का एक राइटर जिसने खुलासा तो तवारीख लिखी, उसमें हुंडी व्यवस्था का, मुगल काल में हुंडी व्यवस्था का बहुत ही इत्मीनान तफसील से उसने वर्णन किया है। तो अब इसका जो उत्तर हो जाएगा वो तीनों उत्तर होंगे। अब चौथा प्रश्न, छठी शताब्दी में व्यापार में गिरावट के क्या कारण थे? जैसे ही गुप्त काल का मध्य पीक पहुंचता है तब तब आर्थिक जो है अवस्था का पतन होना प्रारंभ हो जाता है। उसका बहुत बड़ा कारण ये भी था कि भारत जो है अब व्यापार से जो है वो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में पहले जो ट्रांजिट का फायदा उठा रहा था वो अब नहीं उठा पा रहा। रेशम का व्यापार जो है उसकी गिरावट आ गई, ग्रेट सिल्क रूट का पतन हो गया, रोमनों ने, अरबों ने खुद ने रेशम बनाना इसमें सीख लिया। तो इसका उत्तर जो है इसमें दो सेकंड जो पार्ट दे रखा है, रेशम मार्ग पर तुर्कों का एकाधिकार। अब रेशम मार्ग में तुर्कों का एकाधिकार अभी कुछ नहीं होता है, ये तुर्कों का एकाधिकार होता है जाके पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी में। तो सेकंड वाला ऑप्शन गलत है, पहला और तीसरा जो है इसका ऑप्शन जो है वो सही उत्तर हो जाएगा सी। पांचवा प्रश्न अगेन मुगल काल सत्रहवीं शताब्दी, व्यापार वाणिज्य के विस्तार में अंतर्निहित कारक कौन से थे? ऐसा माना जाता है कि सत्रहवीं शताब्दी अकबर का पीरियड जो है पीक पे पहुंच चुका है, फिर जहांगीर शाहजहां है। इंडिया में कुछ लोग ये मानते हैं कि ये थर्ड अर्बनाइजेशन था, और थर्ड नहीं फोर्थ अर्बनाइजेशन था। तो इस ये जो शहरीकरण है इसकी कई लोगों ने थ्योरी दी, इरफान हबीब की थ्योरी है, सतीश चंद्रा मेन बोलता है कि सिटी टाउन्स बनने प्रारंभ होते हैं। तो इसमें कौन सा कथन जो है इसमें पूछा गया कि इसमें कौन कौन से कारक थे। तो कारकों की दृष्टि से देखा जाए तो मुगलों का अरब सागर के व्यापार पर एकाधिकार, ये प्रश्न सुन के, इसका ऑप्शन सुन के आपको लगेगा एकाधिकार इनका नहीं था। मुगलों से पहले भारत में यूरोपीय आ गए थे, चौदह सौ अट्ठानवे में पुर्तगाली आ गए थे और 1526 में मुगल आए थे। पहले आ गए थे यूरोपीय और उनका यूरोप के जो जो उस समय पुर्तगाली आए, स्पेनिश आए, डच, फिर बाकी फ्रेंच, ब्रिटिश वगैरह जो आए, उनको वो, वो समुद्र पे उनका बहुत जबरदस्त अधिकार था। खासकर पुर्तगालियों ने लंबे समय तक, सैकड़ों वर्षों तक मुगलों से भी कर लिया। तो मुगल कभी भी पानी में बेहतर नहीं स्पेयर कर पाए, इसलिए जो उत्तर हो जाएगा बी इसका। छठा प्रश्न, सांस्कृतिक रूप से द्रविड़ शैली में कौन सी विशेषताएं सम्मिलित? अब इसका <coughs> अगर उत्तर देखेंगे तो हम उत्तर भारत के मंदिर मोटा मोटे उत्तर भारत के मंदिर नागर शैली के मंदिर कहलाते हैं, मध्य भारत के बेसर के और दक्षिण भारत के जो द्रविड़ शैली के। द्रविड़ शैली के मंदिरों की सबसे बड़ी विशेषता मानी जाती है कि वहां पर गाय के सींग के आकार के बड़े बड़े एंट्री गेट थे, उनको गोपुरम कहा जाता था। पहला ठीक है। दूसरा, इसमें गर्भगृह यहाँ भी होता था, उत्तर भारत में भी होता था, सेंक्टम सेंक्टोटम जिसको बोला जाता है। तीसरा जो है पिरामिडिक पिरामिडाकार शिखर है। तो पिरामिडाकार शिखर जो है वो द्रविड़ वास्तुकला की खास पहचान मानी जाती है। खास पहचान इसलिए क्योंकि उत्तर भारत के जो मंदिर हैं वो रेखीय शिखर के, तो तीसरा भी इसमें आएगा। और विमान जो है वो जो शिखर है उसको विमान भी कहा जाता है। चारों उत्तर हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा डी।
बलबन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब बलबन जो है वो आ, उसने निम्न कुल में जन्मे सभी व्यक्तियों को महत्वपूर्ण पदों से निष्कासित किया, बिल्कुल ठीक था। उसने सशक्त केंद्रीकृत सरकार की सेना की स्थापना की, ये भी ठीक है। उसने भू राजस्व प्रणाली में व्यापक परिवर्तन किए, दहशाला की, ये अकबर के और उनके समय के, तो थर्ड ऑप्शन गलत हो जाएगा, फर्स्ट और सेकंड के हिसाब से एक और दो के से ऑप्शन हो जाएगा इसका उत्तर सी। आठवां प्रश्न, मध्यकालीन भारत के इतिहास के बारे में खुद मुकद्दम चौधरी, ये लोग कौन थे? ये वो लोग थे जो उस समय पारंपरिक जमींदार होते थे, जो किसानों से जो है वो राजस्व वसूलते थे, तो उत्तर हो जाएगा ए। होयसल मंदिर, होयसल मंदिर जो है हेलेबिड नाम की जगह, वहां पे होयसल द्वार समुद्र के होयसलों का जो है वो पूर्व मध्यकाल के बाद में जो है तेरहवीं चौदहवीं पंद्रहवीं शताब्दी में इनका राज रहा था। तो अब इसमें पूछा गया है कि होयसल मंदिर जो है प्रसिद्ध है, किस चीज के लिए प्रसिद्ध माने गए हैं? तो वास्तुकला में बेसर शैली है क्योंकि बीच का पोर्शन है ये। उसने ताराकार तल, मतलब उनका उत्तर भारत के मंदिर जो है वो वर्गाकार है, दक्षिण भारत के हैं वो आयताकार है, दक्षिण भारत के जो हैं वो अष्टभुजाकार है, यानी ताराकार स्टार की शेप के हैं, तो ये भी सही है। भव्य गोपुरम, गोपुरम द्रविड़ वास्तुकला की विशेषता, तो ये हट जाएगा, एक और दो के हिसाब से उत्तर हो जाएगा डी। फिर दसवां प्रश्न गुप्त काल के बारे में, गुप्त साम्राज्य के पतन में निम्नलिखित में से कौन सा कारक उत्तरदायी था? तो इसमें जो बीच का है कि निर्बल उत्तराधिकारी आ गए, पहला हुणों का आक्रमण बिल्कुल ठीक बात है। दूसरा जो है इनके जो उत्तराधिकारी हैं वो निर्बल आ गए, निर्बल का मतलब है ज्यादा जो है वो, वो थे नहीं, कुव्वत वाले नहीं थे, और सामंतवाद का उदय हो गया। तो उत्तर एक दो तीन के हिसाब से सी हो जाएगा। फिर ग्यारहवां प्रश्न कबीर के ऊपर, भक्ति काल भी कोर्स में बहुत इंपॉर्टेंट है, भक्ति का मतलब कबीर से जरूर प्रश्न इसमें पूछा जाएगा। अब कबीर के बारे में कथन है, पहला ही दे दिया सगुण भक्ति में तो गलत हो जाएगा, दो और तीन उत्तर हो जाएंगे। बारहवां प्रश्न चोल चोल मंदिरों के बारे में पूछा गया है कि कौन सा ठीक है। अब चोलों के मंदिरों में बृहदेश्वर का मंदिर है, सुंदरेश्वर का मंदिर है, गंगा कोण चोलपुरम का मंदिर है, लेकिन विरूपाक्ष मंदिर नहीं है, तो इसमें उत्तर एक और तीन के हिसाब से डी हो जाएगा। कुषाण वंश के बारे में पूछा गया है कि इसमें कुषाण काल की क्या खास बात है, तो इसका साम्राज्य केवल भारत के उत्तर भाग तक सीमित था, भारत के उत्तर से बाहर भी था और मथुरा तक और कभी कभार जो है वो मध्य भारत तक पहुंच गया था। पहला स्टेटमेंट गलत, दूसरा और तीसरा जो है वो सही हो जाएगा। हालांकि ये जो प्रश्न है वो इसका उत्तर जो है वो डी गलत दिया है, इसका उत्तर होगा केवल दो। शक संवत का प्रारंभ इनके शासनकाल में हुआ, कुषाणों के काल में। भारत में पहली बार सोने के सिक्के जो है हिंद यवनों ने जारी किए, इन्होंने जारी नहीं किए थे। चौदहवां प्रश्न, फोर्टीन क्वेश्चन, ईसा पूर्व छठी शताब्दी सिक्स सेंचुरी बीसी, यानी कि ईसा की के काल प्रारंभ होने से भी छह साल पहले, यानी आज से करीबन छब्बीस सौ साल पहले। कौन सी बात है? ये द्वितीय नगरीकरण का काल माना जाता है। तो द्वितीय नगरीकरण में नई कृषि व्यवस्था का प्रारंभ हुआ, लचीली वर्ण व्यवस्था नहीं आई थी, गलत है, तो ऑप्शन में पहला रहेगा।
सामाजिक असमानता की उपस्थिति थी, बिल्कुल, तो उत्तर हो जाएगा बी। पंद्रहवां प्रश्न, अकबर के शासनकाल के दौरान भूमि वर्गीकरण के निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। अकबर के समय में भूमि जो है वो अकबर तीसरा ऐसा बड़ा मध्यकाल का शासक था जिसने भूमि सुधार की। सबसे पहली व्यवस्था प्रारंभ की अलाउद्दीन खिलजी ने, फिर शेरशाह सूरी करता है और फिर जो है अकबर। अकबर ने दोनों के जो सुधार किए थे उन सबको भी अपने उसमें सम्मिलित कर लिया था। तो भूमियों का वर्गीकरण इसमें फसल कैसे होती है उस आधार पर किया। अकबर के भूमि का वर्गीकरण दो तरह से, वर्टिकल भी है, हॉरिजॉन्टल भी है, उत्तम, मध्यम और निम्न वैसे भी है, और पोलज, चाचर, ऊसर ऐसे भी है। तो इसमें हमें जो है मैच करना है कि भूमि के पोलज ऐसी भूमि जिसमें प्रतिवर्ष खेती की जाती, परती नहीं छोड़ा जाता, ये तो ठीक है। दूसरा जो है चाचर ऐसी भूमि चारगाह के लिए परती छोड़ा नहीं, गलत है। तो तीसरा बंजर ऐसी भूमि पांच वर्ष है, तो एक और तीन जो है मैच कर रहे हैं, तो उत्तर हो जाएगा बी। ब्रिटिश शासन काल में अजोन कोड ऑफ जेंटू लॉ लिखा गया था। जेंटू लॉ बेसिकली क्या था, जब वॉरेन हेस्टिंग्स आया तो उसने सबसे पहले देखा कि भारत की कानून व्यवस्था को समझना पड़ेगा। तो हिंदुओं की कानून व्यवस्था मनुस्मृति, याज्ञवल्क्य स्मृति इन पर आधारित थी। तो मनुस्मृति का उसने सबसे पहले ट्रांसलेशन कराया अ कोड ऑफ जेंटू लॉ, उत्तर हो जाएगा ए। बौद्ध धर्म के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? अब बौद्ध धर्म जो है वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में प्रारंभ हुआ। ये वो काल था जब ब्राह्मण धर्म के खिलाफ श्रावक धर्म, श्रमण धर्म जो है वो उभर के सामने आते हैं और ये ब्राह्मण सामाजिक व्यवस्था की को भी चुनौती देते हैं और साथ ही साथ में धार्मिक व्यवस्था को भी चुनौती देते हैं। तो पारंपरिक जो ब्राह्मण धर्म था उसको इन्होंने किस तरह से चुनौती दी, इस पे प्रश्न है। इन्होंने ईश्वर के अस्तित्व को स्वीकार नहीं किया, बिल्कुल ठीक बात है। विलासिता और तपस्या दोनों की अधिकता के बीच मध्यम मार्ग, ये भी बिल्कुल ठीक है। तीसरा, इन्होंने सांसारिक दुखों का कठोर समाधान, कठोर समाधान सांसारिक दुखों का नहीं किया, मध्यम मार्ग पर दिया। तो उत्तर एक और दो के हिसाब से हो जाएगा इसका उत्तर सी। अब शिवाजी के बारे में, शिवाजी के अष्टप्रधान जो उनके दरबार को बोला जाता था, इसमें आठ लोगों के बारे में जरूर पढ़ना चाहिए। शिवाजी में प्रश्न आते हैं जरूर। तो इसमें पूछा गया कि कौन सा मैच है, कौन सा मैच नहीं है। तो सत्य पूछा गया। सरे नौबत राजा की सुरक्षा का कार्य करता था, नहीं करता था। उस सेना की सुरक्षा काम उसका नहीं। मजूमदार विदेश मंत्री सही है। तो ये जो है वो दो और तीन के हिसाब से उत्तर हो जाएगा बी। अगेन छठी शताब्दी ईसा पूर्व राजनीतिक दृष्टि से महाजनपदों का काल का कहलाता है। ऋग्वेद जन का काल है, उत्तर वैदिक जनपद का काल है, छठी शताब्दी ईसा पूर्व महाजनपद का काल है, जहां महाजनपदों में राजतंत्र गणतंत्र दोनों का अस्तित्व होता है, एकदम ठीक है। महावीर बुद्ध दोनों का संबंध संघ राज्यों से था, बिल्कुल ठीक है। तो उत्तर हो जाएगा सी। विदेशी यात्री जो विजयनगर के समय में आते हैं, तीनों यात्री आते हैं। इक्कीसवां प्रश्न, पुर्तगालियों के आगमन के प्रभाव में संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो एक तो इन्होंने क्या किया, अरब सागर के व्यापार नेटवर्क पर एकाधिकार कर लिया, बिल्कुल ठीक किया, बिल्कुल सही है ये।
दूसरा जो उन्होंने भारत में नवजागरण का, उनका कोई नवजागरण से लेना देना, वो व्यापार करने आए थे और धर्म का प्रसार करने आए थे, दूसरा गलत हो जाएगा। आलू और मक्का जैसे मध्य अमेरिकी कृषि उत्पादन यहाँ है, बिल्कुल ठीक है। तो पोटैटो, कॉर्न, मेज ये जो है ये लेके आए, रेड चिली भी ये लेके आए, तो एक और तीन उत्तर के हिसाब से बी हो जाएगा। अलाउद्दीन खिलजी की बाजार नियंत्रण नीति, कौन सा कथन सत्य है? तीनों कथन सत्य हैं। बाजार की हालांकि व्यापारिक गतिविधियों के लिए एग्जैक्ट दीवानी रियासत नहीं था, लेकिन जीएस में ये सही माना जाएगा। तेईसवां प्रश्न, दक्षिण भारत में संगम काल है, जब मौर्योत्तर काल चल रहा था उत्तर भारत में कुषाणों, यवनों, हिंदी यवनों का काल था, शुंगों का काल था दक्षिण भारत में, सातवाहन थे। दक्षिण भारत में बिल्कुल सुदूर में संगम काल था, चेर चोल पांड्यों का काल था, संगम आयोजित किए गए। तो उन समय के बारे में, उस समय व्यापार वाणिज्य बहुत ज्यादा उन्नत था। तो ये पूछे गए हैं कि कौन से ऐसे शहर जो थे वो संगम युग में थे, तो अरिकमेडु और कावेरीपट्टनम थे, जिसको पुहार भी कहा गया है। बड़ौत जो था वो पश्चिमी भारत में, इसलिए वो शामिल नहीं हुआ। एक और तीन के हिसाब से उत्तर हो जाएगा बी। अगेन चौबीसवां प्रश्न शेरशाह सूरी के बारे में, शेरशाह सूरी किन चीजों के लिए जाना जाता है? तो शेरशाह सूरी जो है उसने धर्मशालाएं, सराय बनाई, सत्रह सौ सराय बनाई उसने, भूमि की पैमाइश की उसने उस समय जो है, मैंने कहा पहले भी आपको अकबर का पूर्वगामी माना गया है। अब्बास खान सरवानी के नेतृत्व में भू सर्वेक्षण नहीं किया। अब्बास खान सरवानी ने तारीख शेरशाही लिखी है, उसने टोडरमल के नेतृत्व में ही करवाया था भू सर्वेक्षण। तो उत्तर जो हो जाएगा एक और दो के हिसाब से सी। पच्चीसवां प्रश्न, बौद्धों में प्रचलित धार्मिक व्यवहारों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? अब इसमें हमें ये समझना पड़ेगा कि गृहस्थ जीवन का त्याग प्रवज्जा कहलाता है, ठीक है। संघ में प्रवेश होने को नति, नति ये नहीं होता, नति का मतलब होता है कोई प्रस्ताव रखना संघ के अंदर। जो बौद्ध मोनेस्ट्री बनती थी उसमें बौद्ध बुद्धिस्ट लाइटें थी या जो लोग भिक्षुक होते थे उस व्यवस्था को कैसे चलाते थे, उनके कुछ शब्द हैं जिसमें उप संपदा इंपॉर्टेंट है, पवरण इंपॉर्टेंट है, प्रवज्जा इंपॉर्टेंट है, नति इंपॉर्टेंट है, शलाका इंपॉर्टेंट है, शलाका पुरुष इंपॉर्टेंट है। तो ये कुछ शब्दों के आपको याद रखने पड़ेंगे। उत्तर है इसका सी। भारत में कई विदेशी यात्री आए। शुरू शुरू में जो थे वो यात्री जो है वो पर्शिया से आए थे, उसके बाद में ग्रीक यात्री आए, उसके बाद में चाइनीज यात्री आए, उसके बाद में अरेबियन यात्री आए, उसके बाद यूरोपियन यात्री आए। तो अलग अलग यात्रियों का सिलसिला भारत में बना रहा। बौद्ध यात्रियों में फाह्यान, वेनसांग और इत्सिंग और माहुयान और चाओजुकुआ पांच इंपॉर्टेंट है, तीन के ऊपर प्रश्न इसमें पूछा गया है। वेनसांग ने कृषकों को शूद्र कहा है, तो ये स्टेटमेंट बहुत ही बड़ा स्टेटमेंट माना जाता है वेनसांग का, बिल्कुल ठीक है। बौद्ध धर्म के अध्ययन करने के लिए भारत में आया, बिल्कुल ठीक है। फाह्यान ने मध्य देश को ब्राह्मणों को देश किया, बिल्कुल ठीक है। तीनों स्टेटमेंट इसके जो है सही है। अकबर ने दक्षिण भारत के जो राज्य थे खासकर अहमदनगर, बीजापुर और गोलकुंडा को जीतने का प्रयास किया। सबसे ऊपर दक्कन में बीजापुर सॉरी अहमदनगर था, तो उसको आधा जीतने का प्रयास किया। क्यों जीतना चाहता था? साम्राज्यवादी था, एक बात ठीक है। दक्षिण में पुर्तगालियों का प्रभाव बढ़ रहा था, वो चाह रहा था कि वहां उसको जीत के पुर्तगालियों को भगाए वहां से। और दक्कन के राज्यों से आमंत्रण, अब दक्कन के राज्यों में से किसी को आमंत्रण नहीं था, तो बड़ा फैक्ट नहीं बनता, तो उत्तर हो जाएगा बी।
अट्ठाईसवां प्रश्न, कौन से कारण से ईसा पूर्व छठी शताब्दी में उत्तर पश्चिम भारत के जरिए विदेशी आक्रमणों के के सहायक बने? तो किस वजह से जो है छठी शताब्दी ये ईसा पूर्व में उत्तर पश्चिम से भारत पे आक्रमण हूणों के जो सॉरी छठी शताब्दी ईसा पूर्व के बाद का मतलब है जो यवनों के आक्रमण होने प्रारंभ हुए। तो इस क्षेत्र में शक्तिशाली राज्य का अभाव था, पहला स्टेटमेंट ठीक है। मौर्य साम्राज्य का उदय नहीं हुआ था, बाद में हुआ था, ये गलत है। हिंदू कुश में दर्रे थे, खैबर था, गोमल था, बोलन दर्रा था, पेशावर के पास खैबर दर्रे से सबसे ज्यादा आक्रमण हुए, तो पहला और तीसरा उत्तर सही है। उनतीसवां प्रश्न राजा हर्षवर्धन के बारे में पूछा गया, उसने कन्नौज को राजधानी बनाया, बिल्कुल ठीक है। बौद्ध धर्म को अपनाया, बिल्कुल ठीक है। पुरोहितों को भूमिदान देने की प्रथा को समाप्त किया, ऐसा नहीं है, वो बाकी धर्मों के प्रति भी सहिष्णु रहा, उत्तर हो जाएगा ए। तीसवां प्रश्न, एक तरफ वेद है, दूसरी तरफ उनका संबंध है, तो इसमें कौन सा जो है आपस में मैच है? ऋग्वेद में कहा ये गद्य और पद्य दोनों में रचित नहीं है, केवल पद्य में रचित है, बाकी तीसरा चौथा, दूसरा तीसरा चौथा जो है वो मैच करते हैं। इकतीसवां प्रश्न, यूनानी ऐतिहासिक स्रोतों में अमित्र चेटस किसे कहा गया, अमित्र खाद किसे कहा गया? बिंदुसार को, चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र को, जो कि जिसे कहा गया है अमित्र खाद का मतलब ऐसा व्यक्ति जो दुश्मनों का संहारक है, ठीक है, एनिमी ऑफ मतलब स्लेयर ऑफ एनिमीज। फिर सिकंदर लोदी द्वारा स्थापित गजे सिकंदरी क्या था? भूमि की माप थी। तैतीसवां प्रश्न, मगध के एक शक्तिशाली राज्य के उदय होने में कौन से कारण जो थे वो जिम्मेदार माने जाते हैं? चार कारणों में केवल दूसरा कारण जो है गणतंत्रात्मक शासन व्यवस्था। मगध कभी भी गणतंत्रात्मक नहीं था, रिपब्लिकन नहीं था, राजतंत्र था, तो उत्तर हो जाएगा इसका ए, एक, तीन और चार। प्रश्न, सूफी संत, बहुत अलग अलग तरह के सूफी संत भारत में हुए हैं भक्ति काल के पैरेलल, तो उनमें कुछ ऐसे थे जो दरबार में जाते थे, ऐसे जो दरबार से अपने आप को अवर्स रखते थे, कोर्ट प्लेजर से। तो प्रचलित वही हुए जो अपने आप को दरबारी शान और शौकों से दूर रखते थे, जिसमें खास करके चिश्ती हुए। लेकिन सुहरावर्दी सिलसिला ऐसा था तो इस पर विश्वास करता था कि आप राजा के पास जाओ, राजा को की नीतियों को चेंज करो, तो शेखुल इस्लाम की उपाधियां उनको मिलती थी। तो सी उत्तर हो जाएगा सुहरावर्दी। पैंतीसवां, भागवत धर्म का सबसे बड़ा जो अभिलेख, सबसे पुराना अभिलेख साक्ष्य मिलता है हेलियोडोरस का अभिलेख है विदिशा में, इसको बेसनगर कहा गया है। हिंद यवन राजा एंटी अल्किटस अपने राजदूत हेलियोडोरस को भेजता है और वो भारत में आके भागवत धर्म को अपना लेता है और उस श्री भगवान विष्णु की याद में गरुड़ ध्वज का जो उनका वाहन माना जाता है उसका निर्माण करवाता है। छत्तीसवां प्रश्न, संगम युग के तमिल समाज के बारे में प्रश्न पूछा गया है। जटिल जाति व्यवस्था थी, नहीं था। राजा एवं वेलालों के बीच अंतर्विवाह होता था, अगर अंतर्विवाह होता था इसका मतलब जटिल समाज व्यवस्था नहीं, तो दूसरा उत्तर सही है। ब्राह्मणों में निरामिषता थी, ऐसा नहीं है। ब्राह्मण जो थे सामिष भी यानी नॉन वेज भी खाते थे। उत्तरोत्तर आर्यकरण हुआ, धीरे धीरे आर्य तत्व आए, आर्यों के जो सोलह संस्कार हैं, पुरुषार्थ का सिद्धांत है, विवाह आठ प्रकार के विवाहों का सिद्धांत है, ये सारे धीरे धीरे आते गए। तो उत्तर हो जाएगा दो और चार के हिसाब से बी।
सैंतीसवां प्रश्न, भारत में जो सबसे पुराने सिक्के मिलते हैं वो आहत सिक्के मिलते हैं, उन पर कुछ लिखा हुआ नहीं होता, उनको पंच किया जाता था, उनके ऊपर प्रश्न पूछा गया है। तो इसमें पूछा गया है कौन सा कथन सत्य है। तीसरा कथन जो है उन पर हमेशा जारी करने वालों करणों का नाम उत्कीर्ण या उत्कीर्ण लेख होता था। पंच मार्क पर कोई भी इंस्क्रिप्शन नहीं होता था, कोई भी लेख नहीं होता। तीसरा स्टेटमेंट गलत है, तो एक, दो और चार के हिसाब से उत्तर बी हो जाएगा। अड़तीसवां प्रश्न, फाह्यान चीनी यात्री उसके वृत्तांत के बारे में कौन सा वृत्तांत सही है? तो चारों वृत्तांत ये बोलता है कि भारत में शांति थी, लोग नॉनवेज नहीं खाते थे, मृत्युदंड नहीं दिया जाता था, मध्य देश ब्राह्मणों का देश था, सारी बातें ठीक। थर्टी नाइन, अशोक के जो अभिलेख मिलते हैं उसमें लिपियां मिलती है, अलग अलग प्रकार की लिपियां। तो कौन सी लिपि इसमें मिलती है? नागरी के अलावा बाकी सारी लिपि और वो मिलती है आपको, भाषाएं मिलती है ब्राह्मी, खरोष्ठी और अरमिक, प्राकृत भाषा, यूनानी भाषा, अरमिक भाषा भी मिलती है। फोर्टी क्वेश्चन, अशोक के अभिलेख अशोक के मौर्य काल के शिल्प से संबंधित हैं कि इसमें कौन सा जो है वो अशोक के समय का है। तो पहला सारनाथ का सिंहसर है, रामपुरवा का वृषभ है, देवगढ़ की से प्राप्त विष्णु मूर्ति उसकी नहीं है, मथुरा से प्राप्त बुद्ध की मूर्ति जो है वो गुप्त काल की है। दूसरा तीसरा नहीं, एक और चौथा चौथा हो जाएगा, तो उत्तर डी। ये अशोक के समय के आपको शिल्प के बारे में पढ़ना पड़ेगा, खास करके जो स्तंभ है उनके, रामपुरवा के, संकीसा के, सारनाथ के, सांची के, लोरिया नंदनगढ़, लोरिया राज, ये जो सिंह के अलग अलग जो कहीं पे अलग अलग पशु रखे हुए हैं, तो वो इसको अशोक की लाटें कहा जाता है, अशोकन पिलर्स कहा जाता है, वो जरूर पढ़ के जाना पड़ेगा। इकतालीसवां प्रश्न, धार्मिक ग्रंथ दे रखे हैं, उनसे संबंधित संप्रदाय दे रखे हैं। तो देखिए आचारांग सूत्र जो है नाम से पता चलता है जैन, अंगुत्तर निकाय नाम से पता चलता है बौद्ध है, पाशुपत जो है वो पाशुपत संप्रदाय से, वाजसनेयी संहिता जो है भागवत धर्म से, उत्तर हो जाएगा बी। कर्ण चौपड़ गुफा, चौपार लिख दिया कर्ण चौपड़, अलग अलग गुफाएं जो थी वो अशोक के समय में बनी। इसमें गोपी, वापी, वदतिक, कर्ण चौपड़, लोमश, विश्व झोपड़ी, ठीक है, ऐसी सात गुफाएं थी। तो इसमें जो कर्ण चौपड़ जो है वो आजीवक को, को भेंट में दी गई थी। इसका मतलब अशोक जो था केवल बौद्ध धर्म को नहीं, आजीविक धर्म है, बाकी धर्मों को भी मानता था। तैंतालीसवां प्रश्न, जैन साहित्य कब संहिताबद्ध किए गए हैं? वल्लभी में 513, कुछ बुक्स में, कुछ बुक में 526 में। देवर्धि श्रमाश्रमण उसके अध्यक्ष बने और जैनों का आगम साहित्य उसमें लिखा गया। ठीक है, तो ये जो वल्लभी जो था वो बहुत बड़ा केंद्र माना गया है उस समय। और वल्लभी के जो शासक जो थे मुखरी, सॉरी मैत्रक जो शासक थे उनके संबंध गुप्तों के साथ बेहतर थे। चवालीसवां प्रश्न, जो प्रभावती गुप्ता ग्रहवर्मन की बातें वगैरह वो ठीक है। चवालीसवां प्रश्न, फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन, तीन एक तरफ ग्रंथ दे रखे दूसरी तरफ उनमें वर्णित शासक है। तो इसका उत्तर देखो राजतरंगिणी में ललिता दिक्त मुक्तापीठ जो कि कल्हण ने लिखी, बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, बहुत पूछी जाती है। मुद्रा राक्षस जो है वो आपके चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में बताती है। हर्षचरित जो है वो ग्रहवर्मन के बारे में बताती है। मैंने आपको ग्रहवर्मन बता दिया गलत, तो प्रभावती गुप्ता का ग्रहवर्मन ये बेसिकली राज्यश्री और उसके समय का है, हर्षचरित के समय का। और देवी चंद्रगुप्त है चंद्रगुप्त द्वितीय और जो देवी जो है वो ध्रुव स्वामिनी, उनकी कथा है। उत्तर हो जाएगा सी। पैंतालीसवां प्रश्न, अकबर के समय में दीवान वजारती कुल की की स्थापना की गई। ठीक है, वकील के, देखो दो पद इंपॉर्टेंट, एक है वकील एक है वजीर। वकील का मतलब है प्राइम मिनिस्टर, नायब, जो एकदम सेकंड हैंड है, वो राजा चाहेगा वैसे होगा। और वजीर जो है वो वित्त मंत्री है। तो धीरे धीरे वकील जो है वो जब से बैरम खां चला जाता है वो उसकी जो इंपॉर्टेंस है डिमिनिश हो जाती है, लेकिन वजीर जो है पावरफुल होता है। तो दीवान वजारत कुल की स्थापना की, वकील के पद से कर वित्त शक्तियों का अलग कर दिया। औरंगजेब के शासनकाल में अंतिम चरण वकील का पद पुनः महत्वपूर्ण हो गया और जहांगीर ने लंबे समय तक बिना वकील के शासन किया। तो ये जो है उसका जो उत्तर हो जाएगा वो चौथा नहीं होगा, क्योंकि जहांगीर के समय उनके आसफ खां और एतमादुद्दौला बहुत इंपॉर्टेंट थे, एक वकील बन गया था। छियालीसवां प्रश्न सुमेलित करने के लिए कहा गया, कौन सा सुमेलित नहीं है? अब्बास खां सरवानी ने तारीख अकबरी, तारीख अकबरी इसके समय का नहीं है, ये बेसिकली अब्बास खां सरवानी ने लिखा है तारीख शेरशाही, तो ये गलत हो जाएगा। अमीर खुसरो ने नूह सिपहर की रचना की, किसके प्रशंसा में की? इंडियन लैंड, भारत भूमि के लिए। ठीक है, उसी में लिखा है या फिर दोस्त बरुए जमी अस्त अमी अस्त अमी अस्त, यानी कश्मीर की प्रशंसा भी करता है। बहुत इंपॉर्टेंट किताब है, जरूर। अमीर खुसरो ने कई किताबें लिखी, सात हिस्टोरिकल किताबें हैं जिसमें खजाइन उल फुतू, मिफ्ताह उल फुतू, आशिका, देवल रादी, खिज्र खां, नूह सिपेहर, ये जो किताबें जो हैं ये खलिक बारी, ये हिस्टोरिकली भी इंपॉर्टेंट मानी जाती है। अड़तालीसवां प्रश्न, छठी शताब्दी ईसा पूर्व के जो राजा हैं वो आपस में महाजन पदों में लड़ाइयाँ होती है और मौर्यों के के उदय तक के बीच में महाजन पदों के राजा भी बहुत इंपॉर्टेंट थे। तो प्रसेनजीत कौशल का था, चंड प्रद्योत अवंती का था, कालाशोक जो था वो मगध का शासक था, अश्मक का नहीं था, इसलिए गलत हो जाएगा उत्तर सी। फिफ्टी नाइन, फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन जो है, कौन सा साहित्यिक ग्रंथ मगध में हुए बारह वर्ष लंबे अकाल का वर्णन करता है? परिशिष्ट पर्वन हेमचंद्र ने लिखा है। हेमचंद्र जो है वो वही हेमचंद्र है जो चालुक्यों के दरबार में था और उसने त्रिषष्टि शलाका पुरुष चरित्र नाम का ग्रंथ लिखा, उसी का परिशिष्ट जो परिशिष्ट पर्वन कहलाता है और हिस्टोरिकली, हिस्टोरिकली बहुत इंपॉर्टेंट है। पचासवां प्रश्न, किताबें, उनके रचनाकार, उनको मैच करना। बृहद संहिता जो है वो बेसिकली लिखी गई है वराहमिहिर के द्वारा, रत्नावली लिखी गई है हर्ष द्वारा, किरता किरात अर्जुन भारवी द्वारा, मृच्छकटिकम शूद्रक द्वारा। बहुत बड़ी बड़ी संस्कृत की किताबें हैं। प्रश्न किताबुल हिंद, जिसको तहकीकात हिंद भी कहा जाता है, इस पे प्रश्न पूछा गया कौन सा इसमें कथन जो है इसका सत्य है। तो पहला कथन सत्य है, दूसरा कथन गलत है। इसमें राजनीतिक इतिहास का कोई वर्णन नहीं है, पूरा सांस्कृतिक कल्चर के बारे में ही ज्यादा लिखा उस समय की फिलोसफी, मैथ्स, साइंस सब के बारे में।
बहुत इंपॉर्टेंट, उस समय का दर्पण माना जाता है भारत का। बावनवां प्रश्न, अलाउद्दीन खिलजी ने जब राजस्थान पर आक्रमण किए तो उसका क्रम, तो ये तो जो या राजपूताना के बाद में बाकी जगहों पर जो उसने किए राजस्थान के अलावा, तो इसमें सबसे पुराना जो है पहले उसने गुजरात पे आक्रमण किया, उसके बाद में रणथंभौर पे किया, फिर चित्तौड़ पे किया, फिर मालवा पे किया। उत्तर बी। मुगल साम्राज्य की अर्थव्यवस्था के अध्ययन में अति महत्वपूर्ण सांख्यिकी आंकड़े देने वाला ग्रंथ कौन सा है? आईन अकबरी, जिसका अंतिम पार्ट जो है, सो आईन अकबरी जो है अकबरनामा का पार्ट है, इसमें पूरी डिटेल दी हुई है एक एक चीज, इसलिए इसको गजट भी कहा जाता है, मुगल गजटियर भी माना जाता है। उत्तर हो जाएगा आपका बी, अबुल फजल ने लिखा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? अब इसमें चार बड़े बड़े इंपॉर्टेंट सिलसिले हैं जो भारत में आके सूफियों के माने जाते हैं। चौथा जो है वो आपको इसमें चिश्ती जो ख्वाजा मुईनुद्दीन चिश्ती, नक्शबंदी जो है शेख अहमद सरहिंदी, सुहरावर्दी बहाउद्दीन जकारिया और कादिरी ख्वाजा बाकी बिल्ला जो है, डी इसका उत्तर जो है वो गलत हो जाएगा। हालांकि शेख है अहमद सरहिंदी वाला भी मैच नहीं करता है, लेकिन अब इस उत्तर एक डी माना जाएगा। पचपनवा प्रश्न, भारत में उत्खनित प्रमाणों के आधार पर मध्य पाषाण में पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं, बिल्कुल बागोर से मिलते हैं। मेरे मैंने जो प्राग इतिहास पे क्लास ली उसमें बताया आपको, मध्य पाषाणिक पशुपालन के साक्ष्य भारत में केवल बागोर से मिलते हैं, केवल बागोर से मिलते हैं ऐसा नहीं है, और भी जगहों से तिलवाड़ा से भी मिलते हैं, और भी बहुत जगह चिरांद विरांद से भी मिलते हैं। बागोर राजस्थान के भीलवाड़ा जिले में स्थित है, ठीक है, तो एक और तीन के हिसाब से उत्तर हो जाएगा सी। छप्पनवा प्रश्न, कौन सा कथन सत्य है, कौन सा सत्य नहीं है? खाद्यान्नों का उत्पादन सर्वप्रथम मध्य पाषाण में हुआ, ये बिल्कुल नहीं है, तो ये उत्तर में आ जाएगा, शामिल हो जाएगा। भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य बागोर से नहीं मिलते, मेहरगढ़ से मिलते हैं, ये कथन भी आ जाएगा, तो दोनों कथन गलत है तो शामिल हो जाएंगे एक और दो। सत्तावनवा प्रश्न, चार स्थान दे रखे हैं। कोल्डी हवा में सबसे पहले चावल मिलता है, आदमगढ़ में जो है मेहरगढ़ में सबसे पहले गेहूं के साक्ष्य मिलते हैं। तो एक, एक ही करके स्टार्ट करते हैं। इसमें कोल्डी हवा चावल, आदमगढ़ में आपके पशुपालन के साक्ष्य हैं, पहले नहीं, बागोर आदमगढ़ ये एक साथ के हैं, ठीक है। उसमें मेहरू मेहरगढ़ के हिसाब से हो जाएगा आपके गेहूं, और महदा में हड्डी के आभूषण, हड्डियों का बहुत बड़ा जो है बेलन वैली बोला जाता है, उसमें जमावड़ा मिलता है। उत्तर सी। अगेन पुरास्थल और उनकी पुरातात्विक खोज, ये सिंधु घाटी सभ्यता के हैं। लोथल से आपको मिलता है डॉकयार्ड यानी बंदरगाह, कालीबंगा से मिलता है प्लग्ड फरोज या जुतावा के, धोलावीरा में आपको जलाशय मिलते हैं, रॉक कट जो है वो टंकियां बड़ी बड़ी मिलती है, और मोहनजोदड़ो में स्नानागार। उत्तर हो जाएगा आपका दो तीन चार एक, दो तीन चार एक यानी बी। फिफ्टी नाइन्थ, पुरातात्विक साक्ष्यों में से कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में जानकारी प्रदान करता है? पुरातत्व खुदाई मिलती है, बाकी ग्रंथ व्रंथ कुछ नहीं, लेख भी जो मिलते पढ़े नहीं जा सके। साठवां प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता में क्या भिन्नता है? तीनों भिन्नताएं जो दे रखी है, एक नगरीय है, सिंधु घाटी सभ्यता अर्बन है, वैदिक रूरल है। वहां पर लिपि चित्रलेखी मिलती है वैदिक काल में, कोई वैसे देखा जाए कोई लिपि नहीं बाद में जो मिलती है। लोहे के ज्ञान का अभाव, पहले लोहे के ज्ञान का स्पष्ट जो है, स्पष्ट कोई अब ज्ञान था ऐसा कोई जानकारी नहीं मिलती। वैदिक काल में चित्रित दूसरे मृदभांड से पता चलता है कि उन्होंने यूज किया था उत्तर वैदिक काल में, तो उत्तर हो जाएगा चौथा, यानी चारों। कौन सा सुमेलित है? तो लोथल में धान की खेती के साक्ष्य मिलते हैं, बाकी कोई भी मैच नहीं कर रहा। ए। बासठवें का प्रश्न में पूछा गया कौन सा सत्य है, इसमें धोलावीरा बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी चर्चा में भी रहा था, सिंधु घाटी सभ्यता का गुजरात से मिला हुआ स्थान है, बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन भागों में बंटा हुआ है, पानी की बड़ी बड़ी टंकियां हैं, सबसे पुराना स्टेडियम मिलता है, सबसे बड़ा इंफॉर्मेशन बोर्ड मिलता है, इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. धोलावीरा के हिसाब से देखा जाए तो पहला और दूसरा स्टेटमेंट ठीक है, तीसरा है कि पाकिस्तान में ये गलत है, चौथा ये तटीय क्षेत्र में बंदरगाह के साक्ष्य, यहाँ पे बंदरगाह के साक्ष्य नहीं मिलते हैं। तिरसठवां प्रश्न आ, अगर देखें तो सिंधु घाटी सभ्यता प्रमुखता लौकिक सभ्यता थी, इसमें धार्मिक तत्व यद्यपि उपस्थित था पर वर्चस्वशाली नहीं था। अब इसमें थोड़ा सौ सौ प्रश्न है ये, तो आधा सही आधा गलत है, तो इसको सही मान लेते हैं। मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक मोर से तीन मुख वाले देवता पशुपति, एक देवता बैठे हैं, देवता क्या एक व्यक्ति बैठा उसमें तीन सिंह वाला टोपा पहना हुआ है, उसकी तरफ जो है वो जानवर है, तो उसको लोग बोलते हैं प्रोटो शिवा पशुपति है, ये भी ठीक है। कालीबंगा से अग्नि पूजा के साक्ष्य की प्राप्ति होती है, कालीबंगा से मिलती है। कालीबंगा एकमात्र स्थान है इंपॉर्टेंट जहां पे देवी पूजा का साक्ष्य नहीं मिलता, तो ये भी सही है। चौथा जो है मंदिर विशाल मिलते हैं, नहीं मिलते हैं, तो एक दो तीन के हिसाब से उत्तर हो जाएगा आपका बी। पैंसठवां प्रश्न, वेदों में से किस वेद में जादुई माया का उल्लेख अथर्ववेद है। चौथा जो उसमें जो है जनजाति तत्व आगे थे। ऋग्वैदिक सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें आर्यों द्वारा विकसित वैदिक सभ्यता उन्नत नगरी नहीं थी, ग्रामीण थी। पहला स्टेटमेंट गलत है, बाकी तीनों सही है। सड़सठवां प्रश्न, निम्नलिखित वैदिक साहित्यों को उनके काल अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो सबसे पहले आपके वेद हैं, फिर उसके बाद में ब्राह्मण है, फिर आरण्यक है, फिर उपनिषद है, तो उत्तर हो जाएगा बी। अड़सठवां प्रश्न, वेदों के समय की नदियां, उनके आधुनिक नाम। तो विपाशा को व्यास कहा गया, वितस्ता को झेलम कहा गया, अस्कनी को चिनाब कहा गया, परुष्णी को रावी कहा गया, उत्तर हो जाएगा बी। सिक्सटी नाइन प्रश्न, वेदों के समय का गायत्री मंत्र। तो गायत्री मंत्र तो तीसरे मंडल में है, रचनाकार विश्वामित्र हैं। गायत्री मंत्र जो है मातृ देवी को नहीं है, सूर्य को, सवित्र को समर्पित है, गायत्री को नहीं है, सविता को समर्पित। तो एक और दो के हिसाब से उत्तर हो जाएगा ए। सत्तरवां प्रश्न, सामवेद में संगीत का विस्तृत उल्लेख है, इसके पद गेय रूप में लिखे गए, बिल्कुल ठीक है, सांगीतिक पद है। सामवेद के पदों के गाने वाले को उद्गाता कहा जाता है, ऋग्वेद वाले को जो है ऋत्विज या होत्र कहा जाता है, सामवेद को उद्गाता कहा जाता है, यजुर्वेद को अधुर्वेद कहा जाता है और अथर्ववेद वाले को ब्राह्मण कहा जाता है। तो ये भी ठीक है। सामवेद का संकलन ऋग्वेद पर आधारित है, बिल्कुल ठीक है। अधिकतर छंद वही हैं जो कि ऋग्वेद के, इसलिए ऋग्वेद इंपॉर्टेंट। उत्तर डी यानी सभी सही है। इकहत्तरवां प्रश्न यजुर्वेद के बारे में पूछा गया है। तो यजुर्वेद में भी अगर आप देखें तो तीसरा स्टेटमेंट गलत है। कृष्ण यजुर्वेद को वाजसनेयी, देखिए इसमें पढ़ लेते हैं कौन सा है। यजुर्वेद में यज्ञ संबंधी विधि विधानों का वर्णन है, बिल्कुल ठीक है। यजुर्वेद के दो भाग हैं, ये भी ठीक है। कृष्ण यजुर्वेद को वाजसनेयी संहिता कहा गया, शुक्ल यजुर्वेद में गद्य पद्य दोनों। तो अभी इस लिहाज से देखा जाए तो तीसरा स्टेटमेंट भी इसका ठीक हो जाएगा, तो इसमें उत्तर जो है आपको इसमें बोनस देना पड़ेगा। बहत्तरवां प्रश्न, नवपाषाणी, नवपाषाण यानी नियोलिथिक काल है, मनुष्य ने रहना स्टार्ट कर दिया था। तो बुर्जहोम में जो मिलते हैं साक्ष्य मिलते हैं, गर्त आवास मिलते हैं और मानव के साथ में कुत्ते को भी दफनाए की हड्डी मिलती है उनकी, तो इसका मतलब पशुपालन सीखा हुआ था, मनुष्य घरों में रह रहा था। भारत में सबसे पुराने जो आवास के साक्ष्य मिलते हैं वो खड्डों को खोद कर उनको गर्त आवास या पिट ड्वेलिंग कहा जाता है, वो कश्मीर से मिलती है, बुर्जहोम से। उत्तर डी यानी सारे सही है। तिहत्तरवां प्रश्न सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर। अब सिंधु घाटी सभ्यता में सिंधु घाटी सभ्यता ताम्रयुगीन सभ्यता नहीं थी, कांस्य युगीन थी, तांबे से भी आगे बढ़ गए थे। सिंधु घाटी सभ्यता नगरीय सभ्यता थी, बिल्कुल ठीक है। वाणिज्य व्यापार उन्नत था, बिल्कुल ठीक है। सिंधु सभ्यता के लोग लोहे का प्रयोग नहीं करते थे। उत्तर केवल दो के हिसाब से उत्तर हो जाएगा ए। चौहत्तरवां प्रश्न, हड़प्पा संस्कृति की बस्ती और उनका नदी तट तट, तो इसमें मैच करना है आपको। हड़प्पा जो है वो रावी, लोथल जो है वो भोगवा, कोटदीजी जो है सिंधु, कालीबंगा वो घग्गर। उत्तर हो जाएगा तीन चार दो एक, तीन चार दो के हिसाब से उत्तर डी। पचहत्तरवां प्रश्न ये पूछा गया सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर ही। इसमें सिंधु घाटी सभ्यता के नगरों में नालियों की सुदृढ़ व्यवस्था बिल्कुल ठीक। व्यापार वाणिज्य आयात निर्यात उन्नत अवस्था में था। ये देवी और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, ठीक है। और ये युद्ध में घोड़ों द्वारा खींचे गए रथों का प्रयोग नहीं करते थे। तो एक दो तीन के हिसाब से उत्तर हो जाएगा आपका बी। छिहत्तरवां प्रश्न, सिंधु घाटी सभ्यता के किस पुरास्थल से कुओं, स्नानागार, शौचालय के अवशेष प्राप्त होते हैं? तो इस लिहाज से देखा जाए तो उत्तर हो जाएगा धोलावीरा। अब धोलावीरा जो है ये एक ऐसा स्थान है, धोलावीरा एक ऐसा स्थान है जो कि उन्नत अपनी वाटर टेक्नोलॉजी के लिए जाना जाता है। पूरे विश्व में सबसे पुरानी वाटर कंजर्वेशन की जो अच्छी टेक्निक मिलती है वो मिलती है आपको धोलावीरा से, बहुत इंपॉर्टेंट है। सतहत्तरवां प्रश्न ऋग्वेद के बारे में पूछा गया है। ऋग्वेद सॉरी वैदिक ग्रंथों के बारे में पूछा, कौन से वेद रही? अथर्ववेद के अलावा शुरू के तीनों वेद हैं, उनकी भाषा वगैरह सब मिलती जुलती है, उनका कॉन्टेक्स्ट भी एक जैसा है, तो उनको वेद त्रयी कहा जाता है, वेद ट्राया या ट्रायोलॉजी। अठहत्तरवां प्रश्न अगेन वेदों के बारे में पूछा गया है। ऋग्वेद में सरस्वती नदी का नाम सर्वाधिक उल्लेखित है, गलत है, सिंधु नदी का है, तो सत्य नहीं है ये छांटना, तो पहला स्टेटमेंट आ जाएगा उत्तर में। ऋग्वेद में सरस्वती नदी को माते तमा, देवी तमा, नदी तमा के नाम से संबोधित किया गया है, तो ये स्टेटमेंट जो है वो सही है, तो उत्तर में शामिल नहीं होगा। ऋग्वेद में गंगा नदी को सबसे पवित्र कहा गया नहीं माना गया है, तो सरस्वती को माना गया था। एक और तीन, पवित्र सरस्वती है, महत्वपूर्ण सिंधु है, गंगा और यमुना का नाम एक एक बार आया है, तो एक और तीन उत्तर हो जाएगा इसका सी। भारत में आर्य आए, बाहर से आए, इसका प्रमाण हमें एक मध्य एशिया के एशिया माइनर नाम की जगह है जो आर्मेनिया तुर्की के पास में है, वहां पर एक बोगस कोई अभिलेख है, उससे के बारे में प्रश्न पूछा गया है। तो इसका बोगस कोई अभिलेख में ऐसे राजाओं का ऐसे राजाओं का वर्णन उल्लेख आया है जिनके नाम आर्यों जैसे मिलते हैं, ठीक है। एशिया माइनर में स्थित बोगस कोई से प्राप्त अभिलेख से ज्ञात होता है कि वैदिक आर्यों ने अपना साम्राज्य ईरान तक विस्तृत कर लिया था। साम्राज्य नहीं था, वो वहां से आए थे, तो आधा सही है। अब ये थोड़ा चौदह सौ ईसा पूर्व के बोगस के अभिलेख में ऋग्वैदिक देवताओं में मित्र, वरुण, इंद्र और नासत्य का उल्लेख मिलता है, तो कायदे से तो तीनों ही सही होने चाहिए, बट जो है दूसरा स्टेटमेंट जो है डाउटफुल रहेगा। ऋग्वेद काल के धर्म के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? पहला कथन सत्य है, ऋग्वेद में सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता इंद्र, ये भी सही है। पहला इंद्र है, दूसरा अग्नि, तीसरा वरुण। इंद्र को युद्ध वर्षा का देवता माना गया है, वर्षा का देवता बाद में माना गया है। ऋग्वेद में वरुण को समुद्र का देवता, ऋतु का नियामक माना गया, उत्तर हो जाएगा डी। इक्यासीवां प्रश्न, ऋग्वैदिक देवता विशिष्ट पहचान। तो इसमें अगेन इंद्र जो है युद्ध के देवता है, वरुण जो है नैतिक नियमों के देवता है, ऋतु के नियामक माने गए हैं। अग्नि जो है वो पुरोहितों का देवता है, और अश्विनी व नासत्य जो है वो चिकित्सा के देवता माने। उत्तर हो जाएगा बी। बयासीवां प्रश्न, दासराग युद्ध के बारे में। इसमें दासराग युद्ध का वर्णन यजुर्वेद में गलत है, ऋग्वेद में, तो दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट सही, उत्तर हो जाएगा बी। तिरासीवां प्रश्न, इसमें कौन सा कथन सत्य नहीं है? पहला, दूसरा, तीसरा कथन सत्य है, चौथा कथन जो है वो एक एक करके हम इसको देखते हैं, कौन सा कथन सत्य नहीं है। उपनिषद भारतीय दर्शन का मुख्य आधार तथा वैदिक साहित्य का अंतिम वर्ग है, बिल्कुल ठीक है। कठोपनिषद में आध्यात्मिक ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम के संवाद का वर्णन है, दोनों के बीच में मृत्यु संबंधी वाद विवाद होता है। वैदिक साहित्य के अंतर्गत उपनिषद में पहली बार मोक्ष की चर्चा मिलती है, ये भी ठीक है। सत्यमेव जयते शब्द मांडुक्य उपनिषद से मुंडको उपनिषद से मिलता है, ना कि मांडुक्य से। तो चौथा स्टेटमेंट जो है गलत होने से उत्तर हो जाएगा ए।
चौरासीवां प्रश्न, ऋग्वेद की मूल लिपि देवनागरी थी, कौन सा कथन है या नहीं? अब ये भी थोड़ा वैसे है कि उस समय देवनागरी वो नहीं थी, लेकिन ये जरूर है कि ये उस समय तक जो है आ गई थी, मतलब जब ये किताबों के रूप में लिखा जाने लगा तो देवनागरी लिपि में आया, क्योंकि संस्कृत की जो जो लिपि है जो है वो देवनागरी मानी गई। दस मंडल हैं, पहले से सातवां सबसे प्राचीन है। ऋग्वेद के पुरोहित को होत्रा कहा जाता है। ऋग्वेद का नौवां मंडल सोम, चारों स्टेटमेंट सही है। ऋग्वेद में उल्लेखित निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी से आर्यों के अफगानिस्तान तक के विष के से पता चलता है? तो अब ये जो नदियां हैं ये कुबा, शतुद्री, गोमती और सुवास्ती, तो इसमें जो शतुद्री है वो सतलज है, बाकी सारी अफगानिस्तान में। तो उत्तर हो जाएगा एक, तीन और चार। ऋग्वेद में कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? नौवां मंडल। आयुर्वेद बेसिकली उपवेद माना गया है ऋग्वेद का, तो इसका उत्तर हो जाएगा ऋग्वेद। निम्नलिखित कथनों में कौन सा कथन सत्य है? अब अगर इसमें कथन की अगर बात की जाए तो सर्वप्रथम गयासुद्दीन तुगलक ने सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करवाया, ठीक है, पहला स्टेटमेंट सही है। गयासुद्दीन तुगलक ने कृषि में शस्यावर्तन प्रणाली लागू की तथा फसल चक्र के अनुरूप खेती का प्रोत्साहन दिया, यह स्टेटमेंट भी ठीक है। मोहम्मद बिन तुगलक ने कृषि की उन्नति के लिए अमीर अमीर कोही नामक विभाग का ये क्या, एक दो और तीन, तीनों स्टेटमेंट स्टेट सही है, उत्तर इसका हो जाएगा डी। निम्नलिखित में से कौन सा गुप्त काल में भूमि कर का एक प्रकार था? तो उद्रंग था, ऊपरी कर था, भूतावात, प्रत्यय और शुल्क नहीं था, तो उत्तर हो जाएगा ए। गुप्त काल वो काल है जब राजस्व से संबंधित बहुत लंबी चौड़ी हमको जो है शब्दावली मिलती है, तो भूमि पर ज्यादा जोर हो गया था, व्यापार वाणिज्य का पतन हो चुका था, इसलिए इसमें भूमि प्रश्न ज्यादा आते हैं। भक्ति काल में महाराष्ट्र धर्म, उसमें धरकरी और वरकरी दो संप्रदाय हैं। इसमें पूछा गया कि कौन से संत वरकरी संप्रदाय से संबंधित हैं, तो नामदेव और तुकाराम के अलावा ज्ञानेश्वर और शंकर देव जो है, नहीं नहीं, इसमें नामदेव, तुकाराम और ज्ञानेश्वर जो एक दो और तीन जो है वो इससे संबंधित है। शंकर देव जो है आसाम के हैं, ये एक शरण संप्रदाय के हैं, तो उत्तर हो जाएगा आपका बी। नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन, मध्यकाल में बसाए गए निम्नलिखित शहरों में से किस शहर को फिरोज शाह तुगलक ने बसाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने फिरोजाबाद, फतेहाबाद, जौनपुर और हिसार फिरोजा। जौन उसका भाई के नाम था जौना खान, जिसको मोहम्मद तुगलक कहा जाता है, उसके नाम पर जौनपुर बसाया था। बाकी शहर तो चारों उत्तर हो जाएंगे इसके। नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन, ये डिपार्टमेंट है मध्यकाल के और उनके से संबंधित, हमको इसमें पता करना है कि कौन सा मैच नहीं है। तो जो दीवान दीवान वकूफ है, ये माना जाता है कि जो व्यय के कागजातों से संबंधित था, जलालुद्दीन खिलजी के समय का था, तो डी उत्तर जो इसका गलत है। नाइन्टी थर्ड, अलाउद्दीन खिलजी, उसके संबंध में कौन सा कथन सत्य है? अलाउद्दीन का नाम अली गुरसफ था, जलालुद्दीन खिलजी की इसने हत्या की, सिक्कों पर सिकंदर सानी खुदवाया इसने, और अलाउद्दीन खिलजी के मित्र अलाउल मुल्क ने उसे सिकंदर के समान विश्व विजय के लिए प्रेरित किया। अब जो इसके जो उत्तर अगर माने जाएंगे, ये अलाउल मुल्क ने इसको प्रेरित नहीं किया। अलाउल मुल्क ने ये बोला कि सिकंदर सानी आप बन रहे हो, लेकिन आप जो है पहले भारत को जीत लो, यही बहुत बड़ी बात है। तो उत्तर हो जाएगा इसका एक, दो और तीन, यानी उत्तर बी। चीनी यात्रियों के भारत आगमन का सही अनुक्रम क्या है? इसमें सबसे पहले फाह्यान है, फिर वेनसांग, फिर इत्सिंग है। निम्नलिखित शासकों में से किस शासक को जैन धर्म का संरक्षक माना जाता है? जैन धर्म के संरक्षकों में चंद्रगुप्त मौर्य है। इसके अलावा आपके अशोक नहीं है, अशोक ने आजीविक और बौद्धों को दिया, फिर खारवेल है, हर्ष भी नहीं है। तो एक और तीन के हिसाब से उत्तर हो जाएगा बी। तुजुक बाबरी का अनुवाद किसने किया? पाइंदा खान अब्दुल रहीम खान खाना ने। सल्तनत काल के लिए सुल्तान ने कहा कि राजकीय आय की में वृद्धि, भू राजस्व वृद्धि नहीं बल्कि उत्पादन में वृद्धि होना चाहिए। ये व्यक्ति गयासुद्दीन तुगलक है, बोल रहा है कि राजस्व तब बढ़ेगा जब आप प्रोडक्शन बढ़ाओ, किसानों को जितनी प्रोडक्शन उसी से ज्यादा लोगे तो दुखी हो जाएंगे। तो बहुत बड़ी बात है, किसानों का सुल्तान भी कहा गया गयासुद्दीन तुगलक को। 98 में प्रश्न में इंडिका के बारे में प्रश्न पूछा गया कि इंडिका के बारे में बताइए, तो मेगस्थनीज ने लिखी है, जो यूनानी राजदूत था, भारत में चंद्रगुप्त मौर्य के समय में आया था। पाटलिपुत्र नगर को पॉलीप्रोथा कहता है, उसके वर्णन करता है, उसके बारे में ये भी स्टेटमेंट सही है। इंडिका के अनुसार मौर्य काल में दास प्रथा प्रचलित नहीं थी बोलता है, जबकि इसमें बोला थी, ये गलत हो जाएगा। इंडिका के अनुसार मौर्य प्रशासन में कर चोरी जुर्माना के लिए कर राशि का दस गुना था, तो ये भी स्टेटमेंट भी गलत हो। एक और दो उत्तर हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा ए। अगेन डिपार्टमेंट और उनको मिलाना, दीवान वकूफ जलालुद्दीन खिलजी के समय बना, दीवान मुस्तखराज जो है वो अलाउद्दीन खिलजी के समय बना, दीवान अमीर कोई मोहम्मद बिन तुगलक के, दीवान आरिज बलबन के समय, उत्तर हो जाएगा बी। किताबें और उनका मैच, हुमायूं नामा, गुलबदन बेगम अकबर नामा, अबुल फजल पाशा नामा, अब्दुल हमीद अब्दुल हमीद लाहौरी शाहजहां नामा, इनायत खान। उत्तर ए। भक्ति आंदोलन में कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें दक्षिण भारत में भक्ति द्राविड़ उपजी लाए रामानंद, प्रकट किया कबीर ने सप्तदीप नवखंड। अलवार और नयनारों ने फिर आचार्यों ने भक्ति को दक्षिण से बढ़ाया, ठीक है। भक्ति आंदोलन को अलवार नयनार और संतों ने प्रचलित किया, ये भी ठीक है। नयनार शैव, अलवार वैष्णव संत, तो तीनों स्टेटमेंट सही है। एक सौ दोवां प्रश्न, सिकंदर के समकालीन इनमें से कौन कौन थे? पौरस था, आम्बी था, चंद्रगुप्त मौर्य था, धनानंद था, चारों स्टेटमेंट सही है। एक सौ तीनवां प्रश्न, सल्तनत काल में निम्नलिखित शासकों को उनके कालानुक्रम के अनुसार से व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें सबसे पुराना कुतुबुद्दीन ऐबक है। कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद में आपके हो जाएगा अलाउद्दीन मसूद शाह, फिर नासिरुद्दीन महमूद, फिर बलबन, उत्तर हो जाएगा ए। एक सौ चौथा प्रश्न, महाजनपद और उनके राजा हैं, इसमें कौन सा मैच नहीं करता? वत्स का राजा जो है वो उदयन था, प्रसेनजीत नहीं था, वो कौशल का था, ये मिसमैच करता है, तो उत्तर हो जाएगा बी। मोहम्मद बिन तुगलक के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें तीन कथन तो सही, इसने सांकेतिक मुद्रा के तौर पे तांबे के सिक्के चलाए, कांसे और पीतल के सिक्के चलाए थे, तांबे के भी नहीं चलाए थे, तो पहला कथन गलत हो जाएगा, बाकी सही है। एक सौ छहवां प्रश्न, इल्तुतमिश गौरी का दास था, ये भी ठीक है।
मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां इल्तुतमिश के शासनकाल में भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर आ गया था, ये स्टेटमेंट भी सही है। इल्तुतमिश को सुल्तान पद पर स्वीकृति खलीफा से प्राप्त हुई थी, ये भी स्टेटमेंट सही है। और इल्तुतमिश ने तुर्कान चेलगानी का गठन किया, ये भी सही। तो चारों कथन इसके सही हो जाएंगे। सुमेलित कीजिए, एक तरफ विजयनगर का साम्राज्य के राजवंश है, चार वंश हैं, संगम है, तुलुव है, सलुव है और अरिवीडु, और उनके संस्थापक हैं। तो उत्तर हो जाएगा डी। संगम वंश के हैं हरिहर और बुक्का, तुलु वंश के हैं आपके तुलु वंश के हो जाएंगे आपके वीर नरसिंह, आर्यवीडु के आ जाएंगे तिरुमल और सलुव के हो जाएंगे नरसिंह सालू। उत्तर हो जाएगा डी। एक सौ आठवां प्रश्न बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म की गुफाएं और उन सॉरी बौद्ध धर्म, बौद्ध महात्मा बुद्ध के जीवन की घटनाएं और उनसे संबंधित सांकेतिक जो है वो पूछे जाते हैं। इसमें कौन सा मैच नहीं कर रहा? तो ज्ञान के साथ में अशोक का पेड़ मैच नहीं कर रहा है, बरगद का पेड़ करता है। सी। निम्नलिखित राजवंशों को उनके कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें सबसे पुराना जो माना जाएगा हर्यंक वंश है, हर्यंक वंश के बाद में आपके आ जाएगा शिशुनाग वंश, शिशुनाग वंश नंद, उसके बाद में मौर्य। तो उत्तर हो जाएगा आपका बी। वारकरी संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पर है? पंढरपुर है। पूना के पास में विठोबा श्री कृष्ण की पूजा करते थे, वहीं आसपास महाराष्ट्र धर्म का उदय हुआ। उत्तर हो जाएगा ए। एक सौ ग्यारहवां प्रश्न, महाजनपदों का वर्णन किसमें मिलता है? आर एस में प्रश्न पूछा भी गया था। तो ये अंगुत्तर निकाय और भगवती सूत्र में मिलता है। उत्तर हो जाएगा ए। एक सौ बारहवां प्रश्न, सिलसिले दे रखे हैं, उनको मैच करना है, तो इसमें हम पहले इसको मैच कर सकते हैं, उत्तर हो जाएगा इसका बी। सल्तनत काल में आरोपित किए जाने वाले करों में से कौन सा गैर मुस्लिमों से लिया जाता था? तो गैर मुस्लिमों से खराज, खम्स, जजिया और जकात। जकात जो था वो केवल मुस्लिमों से लिया जाता था, बाकी सारे गैर मुस्लिमों से लिए जाते थे। खम्स भी जो है बेसिकली तो गैर मुस्लिमों से नहीं होता था, खम्स जो है वो लूट का माल होता था। तो इसमें देख लीजिए खराज और जजिया एक और तीन उत्तर जो है होगा, लेकिन इसमें मैच कर नहीं रहा इसमें आ, इसमें आपको बोनस देना पड़ेगा। एक सौ चौदहवां प्रश्न, निम्नलिखित युद्धों को सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। अब चार युद्ध हैं, उसको आपको मैच करना है। इसमें सबसे पुराना जो युद्ध माना जाएगा पानीपत का युद्ध माना जाएगा, उसके बाद में आपके खानवा का युद्ध है, खानवा के बाद में जो है आपके घाघरा का युद्ध है, फिर चंदेरी का युद्ध है। एक सौ पंद्रहवां प्रश्न महावीर स्वामी और जैन धर्म के बारे में पूछा गया है। इसमें कौन सा कथन जो है वो सत्य पूछा गया है। तो इसमें महावीर का जन्म वैशाली में कुंडग्राम में हुआ, बिल्कुल ठीक है। बचपन का नाम वर्धमान था, ये भी ठीक है। पीपल के पेड़ के नीचे केवल की साल के वृक्ष के नीचे इनको मिली थी और प्रथम शिष्य उनका जामाता जमाली था, ठीक है। एक, दो और चार, उत्तर हो जाएगा सी। दिल्ली सल्तनत के निम्नलिखित राजवंशों को उनके शासनकाल में सही काल अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें जो सबसे सबसे पहला तो देखो गुलाम वंश है, उसके बाद में खिलजी, फिर तुगलक है, फिर आपके सैयद है, उसके बाद में आपके लोधी वंश आ जाता है। तो उसी हिसाब से ए। एक सौ सत्तरवां कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें गुलाम वंश का संस्थापक मोहम्मद गौरी था, गलत है, कुतुबुद्दीन ऐबक था, बाकी तीनों सही। एक सौ अठारहवां प्रश्न, विजयनगर साम्राज्य में शासन करने वाले निम्नलिखित राजवंशों को उनके शासनकाल के अनुसार सही कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो पहले संगम आ जाएगा, संगम के बाद में सलु वंश आ जाएगा, फिर तुलु वंश आ जाएगा, फिर आरवीड हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा बी। पतंजलि के जो अष्टांगिक योग हैं जिसमें यम नियम प्रत्याहार प्राणायाम ध्यान धारणा समाधि दिया हुआ, उसमें कौन सा अंश उसमें शामिल नहीं है? तो इसमें प्राणायाम है, यम नियम है, प्रत्याहार है और समाधि है, चारों हो जाएंगे। अकबर के शासनकाल की निम्नलिखित घटनाओं को उनके काल अनुक्रम में उनको सेट कीजिए। तो इसमें राजस्व प्रणाली दहसाला उन्होंने लगभग 1980 में स्टार्ट की, दास प्रथा का अंत जो है उन्होंने उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में कर दिया, फतेहपुर सीकरी 1975 में और जजिया की समाप्ति 1964 में। तो दो, चार, तीन और एक उत्तर हो जाएगा आपका ए। तो ये कुल मिला के मिडिएवल और मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन हैं। कुछ पार्ट इसमें रह गया है, वो आपको जो पूरे वाले पेपर मिलेंगे उसमें आपको इसके बाकी का जो पार्ट भी मिलेंगे, जिसमें खास करके कुछ आर्किटेक्चर के और कुछ जो है आपको प्री मिडिएवल के भी क्वेश्चंस मिलेंगे। आज के लिए इतना, शुक्रिया।